हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय के द्वारा दी जाने वाले आंकलन कार्यपत्रक नंबर फाइव करेंगे, जो कि class8 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 21 अक्टूबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। क्वेश्चन नंबर वन, 1801 में अवध पर डैश थोपी गई। तो 1801 में अवध पर सहायक संधि थोपी गई थी। हमने अच्छे से वर्कशीट में समझा है कि 1801 में अवध पर क्या कहा गया था, जो सहायक संधि थी वो थोपी गई थी। क्वेश्चन नंबर टू, बैरकपुर में एक युवा सिपाही डैश ने अपने अफसरों के खिलाफ विद्रोह कर दिया। तो कौन था वो युवक सिपाही? मंगल पांडे। मंगल पांडे ने क्या किया था? अफसरों के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। क्वेश्चन नंबर थ्री, बेगम हजरत महल ने कहा अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह को बढ़ावा देने में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था? तो बेगम हजरत महल ने लखनऊ में, कहाँ पे? लखनऊ में क्या कहा था? बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था विद्रोह में। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कहा गया है, किस मुगल बादशाह ने विद्रोही सिपाहियों में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व की मांग की थी, कि नेतृत्व की मांग स्वीकार की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, बहादुर शाह जफर। आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, बहादुर शाह जफर। अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में यहाँ निम्नलिखित में से किस शासक ने बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? कहाँ? अठारह सौ सत्तावन में बिहार में। तो इसका आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह ने। किसने किया था? कुंवर सिंह ने किया था अठारह सौ सत्तावन में विद्रोह का नेतृत्व। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं क्या कहा गया है, अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने की क्या कोशिश की थी? एक तो बल द्वारा उन्होंने क्या किया था, इसको दबाने की कोशिश की थी बार बार बड़ी सेना बुलाकर, और दूसरा क्या किया था उन्होंने, जो भी वफादार थे ना उनको क्या दिया, इनाम दिया, लालच दिया, जिसकी वजह से वो क्या हुए, वो जो पुरानी जो उनकी रणनीति थी वो आके वो अंग्रेजों को बताने लगे। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और बी दोनों ही यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे, तो सी आंसर सही हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, देखो क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर सेवन में, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद भारत के गवर्नर जनरल को ओहदा कौन सा दिया गया था? वायसराय का। तो बी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का परिणाम था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का क्या क्या परिणाम था? सेना ने भारतीय सैनिकों का अनुपात घटाया गया, बिल्कुल भारतीय सैनिकों का अनुपात क्या क्या गया था, घटाया गया था। गोरखा, सिख और पठान सैनिकों की संख्या बढ़ाई गई थी, बिल्कुल ये भी करेक्ट है। ईस्ट इंडिया कंपनी के सारे अधिकार ब्रिटिश साम्राज्य के हाथ में सौंप दिए गए थे, ये भी बिल्कुल सही है। तो आंसर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि ए बी सी तीनों ही सही है, उपरोक्त सभी आ जाएगा। अब देखते हैं question number nine and ten. Question number nine और टेन में क्या कहा गया है कि दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक कथन है, बी कारण है।
दिए गए उनको ध्यान से पढ़ना है और देखना है कि जो भी क्वेश्चन, जो वाक्य दिया गया है, एक सेंटेंस दिया गया है, बी उसकी पूरी तरह से मतलब उसका जो रीज़न देता है तो हम करेक्ट ऑप्शन करेंगे। तो आइए देखते हैं पहले क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन में देखो क्या कहा गया है, 1830 के बाद कंपनी ने ईसाई मिशनरियों को खुलकर काम करने की छूट दे दी। तो देखो ये क्या है, जो कथन ए है वो तो सही लग रहा है। क्या लग रहा है सही कि उन्होंने क्या किया था, अठारह तीस तीस के बाद कंपनी ने ईसाई जो मिशनरी थे उनको क्या किया, काम करने की छूट दे दी। अब इसका कारण क्या है, क्योंकि 1950 में एक नया कानून बनाया गया जिससे कि ईसाई धर्म को अपनाना और आसान हो गया। तो देखो ये वाला ऑप्शन भी क्या है, सही है। ये देखो ये क्या कह रहा है कि भाई 1830 के बाद कंपनी ने ईसाई मिशनरियों को खुलकर काम करने की छूट दे दी थी, बिल्कुल 1830 में दे दी थी। और 1850 में क्या आया था, एक नया कानून बनाया गया जो क्या कर रहा था, ईसाई धर्म को अपना, जिससे क्या हुआ, ईसाई धर्म को अपनाना और भी आसान हो गया। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए। करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा कि जो फर्स्ट है, जो कथन दिया गया वो भी सही है और कारण दिया गया है वो भी सही है, तो ए यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन, कथन क्या कहा गया है, 1824 में सिपाहियों ने समुद्र के रास्ते बर्मा जाने से इनकार कर दिया। तो ये भी बिल्कुल सही है। अब इसका कारण देखते हैं, बहुत सारे लोग मानते थे कि समुद्र यात्रा से उनका धर्म और जाति नष्ट हो जाएगा, तो ये कारण भी सही है। तो यहाँ पर दोनों ही आंसर क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। तो ये थी हमारी आज की असेसमेंट वर्कशीट। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक करवाइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you guys.